ये कि जिस तरीके से राजस्थान में सियासत बहुत तेजी से बदलती नजर आई, श्रीनगर, पहलगांव और बालटाल, यहां पर मौसम उसी तेजी से बदलता हुआ दिखाई दिया है। फिलहाल हम श्रीनगर के अंदर मौजूद हैं। यहां पर मैं डल लेक के ऊपर मौजूद हूं। मैं आपको पहलगांव और बालटाल की इंफॉर्मेशन दूं और बताऊं कि वहां का हाल क्या है।
जी।
उससे पहले मैं अपने दर्शकों को जरा डल लेक डल लेक की तस्वीरें यहां पर दिखाना चाहूंगा। मेरे सहयोगी विनय मेरे साथ मौजूद हैं। विनय, जरा दिखाइए कि हम जहां पर खड़े हुए हैं यहां पर मौसम किस तरीके का है। ऋतु, तस्वीरें यहां पर आप देख पाएंगे कि मूसलाधार बारिश अभी भी यहां पर जारी है और डल लेक के ऊपर अक्सर इस तरीके से कहा जाता है कि यहां पर यात्री बहुत ज्यादा होते हैं और सुबह सुबह सैलानी यहां पर घूमने के लिए आते हैं, लेकिन बारिश की वजह से यहां पर बहुत ज्यादा लोग आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे।
जी। जी।
नौकायन करते कुछ लोग यहां पर आपको जरूर दिखाई दे रहे होंगे। डल लेक का अपना एक इतिहास है। दरअसल ये नेचुरल रिसोर्स है और पानी यहां पर जमीन से ही आता है। अब बात रही पहलगांव और बालटाल की।
हम्म।
दरअसल दोनों ही जगह अगले दो दिन के लिए अलर्ट रखा गया है और दोनों ही जगह से यात्रियों को आगे नहीं जाने दिया जा रहा। कुछ यात्रियों से हम मिले हैं जो पहलगांव और बालटाल से वापस श्रीनगर पहुंचे। उनका कहना है कि पूरे तरीके से वहां पर सेना ने रोका हुआ है और वजह भी साफ है, क्योंकि आगे लैंडस्लाइड हो रहा है, बारिश बहुत ज्यादा है, बहुत रिस्की है वहां पर और इस वजह से आगे किसी को भी बढ़ने नहीं दिया जा रहा।
जी। हम्म हम्म।
लगभग 2000 के करीब लोग ऐसे हैं या कहें कि भक्त हैं जो पहलगांव के रास्ते अमरनाथ गुफा के दर्शन कर कर वापस लौटे हैं।
हम्म।
लेकिन जब उनकी जुबानी हमने सुना तो खौफनाक मंजर वो बताते नजर आए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
मेरे साथ कुछ जुड़े लोग, उन्होंने ये भी कहा कि एक कदम आगे अगर वो बढ़ जाते तो शायद लैंडस्लाइड का हिस्सा वो बन जाते। इतना रिस्की वहां पर है ऋतु। और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम पहलगांव अगले दो या ढाई घंटे में पहुंच जाएं, क्योंकि सुबह सुबह यहां पर काफी बारिश थी और इस वजह से हम पहलगांव नहीं पहुंच पाए।
जी। हम्म।
अगले दो ढाई घंटे के अंदर हम पहलगांव पहुंच जाएंगे। वहां से भी हम तस्वीरें दिखाएंगे कि आखिर किस तरीके से कितने हजार लोग वहां पर मौजूद हैं जो सिर्फ इंतजार कर रहे हैं।
विजेंद्र विजेंद्र, मूसलाधार बारिश चल रही है, कब तक ये बारिश रुकेगी? और इसके साथ ही ये भी जानना चाहेंगे अंत में कि आ, कब तक जो है यात्रा जो एक बार फिर से शुरू हो सकती है यहाँ पर?
श्रीनगर यहां पर बहुत ज्यादा लोग बाहर से आए हुए रुके हुए हैं, क्योंकि वो अभी ना पहलगांव जा पा रहे ना ही बालटाल जा पा रहे।
हम्म।
दरअसल अमरनाथ यात्रा जाने के दो ही रास्ते हैं, या तो वाया बालटाल होकर जाया जाएगा या फिर पहलगांव होकर जाया जाएगा।
हम्म। जी। जी।
इंडियन माइथोलॉजी अमरनाथ यात्रा को जब हम समझते हैं तो फिर लोग पहलगांव की तरफ चलते हैं।
जी बिल्कुल, तो मूसलाधार बारिश।